प्रश्न, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? उत्तर, हरिलाल, जेकि सुन्दास, कानिया को भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया और उन्होंने 1950 से 1951 तक सेवा की प्रश्न, भारत के राज की पहले महिला मुख्य मंत्री कौन थे? उत्तर, सुचेता कृप्लानी किसी भारत के राज की मुख्य मंत्री बनने वाली पहले महिला थे, जो 1960, प्रीपेश, 1967 तरफी उत्तर प्रदेश सरकार की प्रभुक्त थे प्रश्न, भारत का सरगोच्च नागरिप नुरस का भारतत रत्न पाने वाले पहले भारतिय कौन थे? उत्तर, भारत के दूसरे राश्ट्रपती डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्नन 1924 में भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले भारतिय थे? प्रश्न, किस भारतिय राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी? उत्तर, राजस्थान, दो अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला पहला भारतिय राज्य था? प्रश्न, भारत में उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? उत्तर, न्यायमकूर्ती लीला सेठ में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में सेवा करते हुए, भारत में किसी उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बन कर इतिहाद रूप मुख्य न्यायाधीश कौन थी?